जय माता दी दोस्तों। कई लोग तो ऊपर से खुश दिखाई देते हैं, लेकिन अंदर से दुखी होते हैं। उनके चेहरे पर भले ही मुस्कान दिखाई पड़ती है, परंतु उनके मन में उथल पुथल मची रहती है। उनके दुख उनके मन में कुछ इस प्रकार से घर कर जाते हैं कि वह चाहकर भी खुश नहीं रह पाते। अगर आप भी ऐसे ही लोगों में से एक हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि आज हम दुखी मन का कारण और इस समस्या को जड़ से खत्म करने का उपाय जानेंगे, जिसके बाद आप दुखी मन की समस्या से छुटकारा पा लेंगे। चलिए जानते हैं पहले वो कहानी। एक व्यापारी ने शहर में नया घर खरीदा। उसके घर के बाहर पार्किंग और खुद का एक छोटा सा बगीचा भी था। वह व्यापारी बहुत ही खुश था। एक दिन जब वो अपनी कार पार्किंग से निकाल रहा था तो उसने देखा बगीचे के बीचों बीच एक पत्थर का हिस्सा जमीन से ऊपर निकला हुआ है और उससे टकराकर उसकी कार का पहिया पंचर हो गया। अगले दिन उसी पत्थर की वजह से कार की हेडलाइट भी टूट गई और इसी तरह वो पत्थर गाड़ी को हर दिन नया नया नुकसान पहुंचाने लगा। यह देखकर व्यापारी के मन में विचार आया, जरूर यह कोई चट्टान होगी जो जमीन के अंदर दबी हुई है। उसने सोचा चट्टान काफी विशालकाय होगी, तभी तो गाड़ी को एक के बाद एक नुकसान पहुंचा रही है। चट्टान बेहद विशाल है और उसका हल निकाल पाना मेरे बस की बात नहीं। यह सोचकर व्यापारी अपने काम पर चला गया। अगले दिन जब वह फिर से अपनी कार निकालने की कोशिश करने लगा तो एक बार फिर वह पत्थर उसकी कार के टायर पंचर कर देता है। यह देखकर व्यापारी का गुस्सा आपे से बाहर चला जाता है और वह फैसला कर लेता है कि आज चाहे जो हो जाए वह इस चट्टान को जमीन से बाहर निकाल कर रहेगा। उसने अपनी मदद के लिए अपने कुछ मित्रों को बुला लिया। सभी को पत्थर के उस उभरे हिस्से के पास ले गया और वह बोला, यह देखो, यह वही चट्टान है जिसकी वजह से मुझे प्रतिदिन नुकसान होता है। आज चाहे जो हो जाए पर हम सब मिलकर इस चट्टान को उखाड़ कर रहेंगे। इतना कहते ही व्यापारी ने उस पत्थर पर वार करना शुरू कर दिया। आश्चर्य की बात यह थी कि व्यापारी ने मात्र दो से तीन बार ही उस पत्थर पर वार किया था और इतने में ही वह पूरा पत्थर जमीन से बाहर निकल आया। यह देखकर सभी हैरान रह गए। व्यापारी भी काफी चौंक गया। व्यापारी के मित्रों में से एक मित्र मुस्कुराकर बोला, तुम तो कहते थे कि बगीचे के बीचों बीच एक बड़ी सी चट्टान दबी है, लेकिन ये तो एक छोटा सा पत्थर निकला जो मात्र दो तीन प्रहार से ही बाहर आ गया। यह देखकर व्यापारी को बहुत ही पछतावा हुआ। काश उसने पहले ही इस पत्थर को निकालने का प्रयास कर लिया होता और आज तक उसे इतना नुकसान ना हुआ होता। साथ ही वो अपने मित्रों के सामने हास्य का पात्र बनने से भी बच जाता। इसी विषय से संबंधित गीता में कुछ श्लोक पाए जाते हैं। श्री krishna कहते हैं, जिसने मन को जीत लिया उसके लिए मन सर्वश्रेष्ठ मित्र है, किंतु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन से बड़ा शत्रु कोई नहीं। और वहीं दूसरी बात श्री krishna कहते हैं, मन अपनी चंचलता और अस्थिरता के कारण यहाँ वहाँ विचलन करता है, लेकिन मनुष्य को उसे वहाँ से खींच कर लेना चाहिए और अपने वश में रखना चाहिए। दोस्तों, कोई भी दुख, दर्द या परेशानी सबसे पहले हमारे मन पर ही वार करते हैं, क्योंकि वह जानते हैं अगर मन पर घाव कर लिया तो समझो संपूर्ण मनुष्य पर विजय पा ली। परंतु वास्तव में कोई भी दुख और परेशानी उतने बड़े नहीं होते जितना कि हमारा मन उन्हें समझ बैठता है। कई बार हम अपने जीवन में आने वाली छोटी छोटी परेशानियों को चट्टान सा विशाल मानकर बैठ जाते हैं। मन में विचार बना लेते हैं कि हमारा दुख बहुत बड़ा है और इसी विचार की वजह से हम कभी भी उस दुख से बाहर नहीं निकल पाते, जबकि असल में वो परेशानी छोटे से पत्थर के समान होती है। इसलिए जब भी आपके मन में कोई दुख आए तो उसके बारे में मन ही मन विचार करने की बजाय उसकी एक विशाल उसकी एक विशाल छवि बनाने की बजाय उस दुख से लड़ना सीखें। और जैसे ही आप उस दुख से डरने की बजाय उससे लड़ने की ठान लेंगे, चट्टान की तरह दिखाई देने वाला वह दुख पत्थर के समान प्रतीत होगा। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।